हेलो फ्रेंड्स, मैं हूँ गीता और cook with Gita में आप सभी का स्वागत है। तो आज मैं फिर हाजिर हूँ एक न्यू रेसिपी के साथ जो खाने में बहुत ही टेस्टी है और इजी है। जब घर में कोई सब्जी ना हो तो आप इस सब्जी को ज़रूर बनाकर ट्राई कीजिएगा। तो चलिए देखते हैं इसके लिए क्या क्या चाहिए। इसके लिए चाहिए हमें एक कप बेसन। मैंने एक कप बेसन लिया है और साथ में चाहिए कुछ मसाले, दो लौंग, कुछ काली मिर्च के दाने, दो तेज़ पत्ता, दो दाल दालचीनी टुकड़े, दो बड़ी इलायची, एक बड़ा टमाटर, हींग और प्याज, लहसुन, अदरक, हरी मिर्च। इसको मैंने रफली काट लिया है। अब इसको हम मिक्सी के जार में डाल के पीसेंगे। तो एक मिक्सी के जार में लिया है मैंने और उसमें हम से सब डाल देते हैं। उसके बाद हम उसमें कुछ मसाले ऐड करेंगे। मसालों में जाएगा आधा चम्मच हल्दी पाउडर, एक चम्मच लाल मिर्च पाउडर, दो चम्मच जाएगा धनिया पाउडर और एक चम्मच नमक। नमक आप टेस्ट के अकॉर्डिंग कर सकते हैं। और अब हम इसका एक फाइन पेस्ट बना लेंगे। तो मसाला हमारा पीस के तैयार है, देख सकते हैं आप लोग बारीक पिसा। अब जो हमने बेसन लिया था एक कप, उसको हम डालेंगे एक प्लेट में। अब इसमें मिलाएंगे थोड़ा सा नमक और साथ ही एक से डेढ़ चम्मच डालेंगे इसमें तेल। और तेल डालने के बाद इसको हम अच्छे से मिक्स करेंगे। ये हमने अच्छे से मिक्स कर लिया है इसको। अब हम इसमें डालेंगे थोड़ा थोड़ा पानी। पानी के छींटे मारना है हमें इसमें बस। और पानी छींटे मारते हुए इसको हमें मिक्स करना है हल्के हाथों से। इसमें हमें आटे को गूंथना नहीं है, इसमें हल्के हाथों से इसको मिक्स करके इसकी गुठलियाँ ऐसी बन जाएंगी। इस तरीके से इसको मिलाना है बस। तो थोड़ा थोड़ा पानी डाल के इसको इस तरीके से हम छींटे मारते हुए इसको रब करेंगे दोनों हाथों से। तो जैसे इसमें गुठलियाँ सी बन रही है ना, अब हमें इसको दोनों हाथों से, हल्के हाथों से इसको रब करते हुए इसका मीड़ा जैसा बनाना है। तो ये बन गया है हमारा मीड़ा जैसा। अब हम कढ़ाई रखेंगे गैस पर गरम करने के लिए, उसमें तेल रखेंगे और उसमें इसको डाल के गोल्डन ब्राउन होने तक इसको हमें भूनना है। तो कंटिन्यूसली चलाते रहिए और चलाते हुए हमने इसको भून लिया है। लगभग ये भुन चुका है, इसमें अच्छी सी खुशबू आ रही है और इसका कलर भी चेंज हो गया है। तो अब हम इसको एक प्लेट में निकाल लेते हैं।
मैं निकाल लिया एक प्लेट में सारा। अब इसको साइड में रख देंगे ठंडा होने के लिए। अब ये ठंडा हो जाता है तब तक हम आगे की प्रोसेस देख लेते हैं। तो हमने सेम कढ़ाई फिर से रखी है गैस पे गरम करने के लिए और उसमें डाला है हमने दो चम्मच तेल। तेल को गरम होने देते हैं। अब इसमें जाएंगे सारे मसाले, एक चम्मच जीरा और जो भी खड़े मसाले लिए थे हमने, लौंग, बड़ी इलायची, काली मिर्च, तेज़पत्ता, दालचीनी, इन सबको हम डाल देंगे और मीडियम कर देंगे गैस की फ्लेम को और इसको हम भूजेंगे। अब हम डाल देंगे हींग। उसके बाद जो मसाला पीस के रखा था ना, वो मसाला डाल देंगे और इसको फ्लेम को मीडियम कर देंगे और इसको अच्छे से भूनने देंगे। जब तक भूनना है, जब तक कि इसमें खुशबू ना आने लगे और इसका तेल अलग ना हो जाए। तो ऐसे ही चलाते हुए मीडियम फ्लेम पर इसको हमें भूनना है। इसमें मसाले की भुनाई बहुत ज़रूरी है, सब्जी का टेस्ट तभी अच्छे से आता है। तो इसको हम चलाते हुए लगातार ऐसे ही अच्छी सी खुशबू आने तक भून लेंगे। तो देखिए तेल हमारा सेपरेट होने लगा है और मसाला ऑलमोस्ट भुन चुका है, उसमें अच्छी सी खुशबू भी आ रही है। अब हमने जो टमाटर काट के रखा था वो भी इसमें डाल देंगे और अच्छे से इसको हम मसाले के साथ में मिक्स करेंगे। उसके बाद हम इसको ढक देंगे और दो मिनट तक ढककर पकाएंगे, जिससे टमाटर जल्दी सॉफ्ट हो जाए। दो मिनट हो गए हैं और टमाटर भी हमारे सॉफ्ट हो गए हैं। तो अब हम इसको एक बार अच्छे से और चला लेंगे, थोड़ा सा और भून लेते हैं चला के, जिस टमाटर भी अच्छे से पक जाए। अब टमाटर और मसाला सब एक साथ हो गया है। तो अब हम इसमें डालेंगे दो से तीन गिलास पानी और पानी डाल के इसको अच्छे से मिक्स करेंगे और इसको एक उबाल आने तक हम इसको छोड़ देंगे ढककर। तो पानी अच्छे से बॉयल हो गया है, इसका अच्छे से बॉयल होने लगा है। अब हमने जो बेसन का मीड़ा बना के रखा था ना, वो डाल देंगे इसमें हम धीमे धीमे करके और इसको अच्छे से मिक्स कर देंगे। और गैस की फ्लेम को कर देंगे अब हम मीडियम, और मीडियम फ्लेम पर ही, लो टू मीडियम फ्लेम पर ही पकाना है। पहले तो हम इसको मीडियम कर देंगे, उसके बाद फ्लेम को हम लो कर देंगे, उसको ऐसे ही पकने देना है जब तक कि ये गाढ़ा नहीं हो जाता। तो देखिए अब गाढ़ा हो चुका है, बन गया है। इसमें हम डाल देंगे लास्ट में गरम मसाला।
और खूब सारा हरा धनिया। तो लीजिए, हमारी टेस्टी बेसन की सब्ज़ी बनके तैयार हो गई है। अब हम इसको सर्व कर लेते हैं। तो बहुत ही टेस्टी है और बहुत ही जल्दी बन जाती है। जब हमारे घर में कोई सब्ज़ी ना हो तो आप एक बार इसको ज़रूर बना के ट्राई कीजिए। चावल और रोटी किसी के साथ खाइए, बहुत ही टेस्टी लगती है। तो चलिए, अगर आपको मेरी रेसिपी पसंद आई हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और शेयर कीजिए और अपने सुझाव कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखिए। तो चलिए फिर मिलते हैं एक न्यू रेसिपी के साथ। तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद।